हाय फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम सीखेंगे कि Mitsubishi D seven hundred drive को स्टार्ट करने से पहले ड्राइव में कौन-कौन से पैरामीटर सेट करने होते हैं। तो ये सब सीखने के लिए वीडियो को लास्ट तक के देखते रहिए। अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें। तो स्टार्ट करते हैं। यह है हमारे पास ड्राइव का user manual, page number 48, page number 48 है। इसमें लिखा है बिफोर ऑपरेशन। पेज को डाउन करते हैं। सबसे पहला पैरामीटर है zero, torque boost. Torque boost parameter की हमें ज़रूरत जब होती है जब हम ड्राइव को जब स्टार्ट करते हैं तो ड्राइव हमारी ओवरलोड पर ट्रिप हो जाती है। टॉर्क बूस्ट पैरामीटर की हमें ज़रूरत जब होती है जब हमारा ड्राइव जब हम स्टार्ट करते हैं तो ड्राइव ओवरलोड पर ट्रिप हो जाती है। तो हमें स्टार्टिंग टॉर्क बढ़ाने के लिए इस पैरामीटर का यूज़ करते हैं। उसके बाद आता है parameter one, maximum frequency. Maximum frequency हमें ड्राइव की मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी आउटपुट क्या चाहिए, ड्राइव का मैक्सिमम आउटपुट फ्रीक्वेंसी क्या चाहिए, तो हमें पैरामीटर वन में सेट करनी होती है। हमें ड्राइव की आउटपुट फ्रीक्वेंसी कितनी चाहिए, मैक्सिमम आउटपुट फ्रीक्वेंसी कितनी चाहिए, तो हमें पैरामीटर वन में सेट करना होता है। उसके बाद आता है parameter two, minimum frequency. Minimum frequency जब हमें ड्राइव को स्टार्ट करना है तो मिनिमम फ्रीक्वेंसी कितने फ्रीक्वेंसी से ड्राइव को हमें स्टार्ट करना है, तो वो फ्रीक्वेंसी हम यहाँ पे सेट करते हैं। उसके बाद आता है पैरामीटर नंबर तीन, base frequency. Base frequency motor की नेम प्लेट में लिखा होता है कि मोटर कितने हर्ट्स की है, वो फ्रीक्वेंसी हमें ड्राइव के पैरामीटर तीन बेस फ्रीक्वेंसी में सेट करना होता है। उसके बाद आता है parameter number four five six. Four है multi speed setting high speed. ये तीन पैरामीटर है four five six multi speed के। फोर है हाई स्पीड, फाइव है मीडियम स्पीड और सिक्स है लो स्पीड। अगर हमें ड्राइव को एक फिक्स फ्रीक्वेंसी पे ऑपरेट करना है तो हमें इस तीन पैरामीटर का यूज़ करते हैं। अगर हमें तीन सेट फ्रीक्वेंसी चाहिए कि हमें ड्राइव को हमेशा इस तीन फ्रीक्वेंसी पे ही ऑपरेट करना है, तो हम इस तीनों पैरामीटर का यूज़ करेंगे। और इसके लिए हमें वायरिंग क्या करनी होगी ये देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि इसमें हमें वायरिंग कैसे करनी है। सबसे पहले हम यहाँ पे तीन सेलेक्टर स्विच लेंगे, फर्स्ट सेकंड थर्ड स्पीड के लिए। First low speed, second medium speed और थर्ड हाई स्पीड। तो पैरामीटर फोर है हाई स्पीड का, पैरामीटर फाइव है मीडियम स्पीड का और पैरामीटर सिक्स है लो स्पीड का। तो हमें पैरामीटर फोर फाइव सिक्स में स्पीड सेट करनी होगी, फ्रीक्वेंसी सेट करनी होगी कि हमें ड्राइव को किस फिक्स फ्रीक्वेंसी पे हमें ऑपरेट करना है, तो हमें यहाँ पे सेट करना होगा। तो हम जो भी सेलेक्टर स्विच ऑन करेंगे तो उस फ्रीक्वेंसी के अकॉर्डिंग हमारा ड्राइव रन होगा। ये हो गया फिक्स स्पीड पैरामीटर। उसके बाद आता है parameter number seven. Parameter number seven है एक्सेलरेशन टाइम। एक्सेलरेशन टाइम वो टाइम होता है जब हमें ड्राइव को स्टार्ट करते हैं, जब हम ड्राइव को रन करते हैं तो ड्राइव फिक्स जो हमारी ड्राइव सेट फ्रीक्वेंसी है हमारा ड्राइव सेट फ्रीक्वेंसी को अचीव करने में जो टाइम लेता है, वो हमारा एक्सेलरेशन टाइम होता है। अगर जैसे हमने ट्वेंटी हर्ट्स फ्रीक्वेंसी सेट किया ड्राइव में तो सेट फ्रीक्वेंसी को कितनी देर में अचीव कर ले, वो टाइम हम एक्सेलरेशन टाइम में सेट करते हैं। तो पैरामीटर सेवन में हम वो टाइम सेट कर देते हैं। उसके बाद आता है deceleration time. Deceleration time जब हम ड्राइव को स्टॉप करते हैं, जब हम ड्राइव को स्टॉप करते हैं तो ड्राइव करंट फ्रीक्वेंसी से ज़ीरो हर्ट्ज़ पे आने में, करंट फ्रीक्वेंसी से ज़ीरो हर्ट्ज़ आने में जो टाइम लेती है, वो टाइम हमें डी एसेलरेशन टाइम सेट करना होता है। वहाँ पे हमें डी एसेलरेशन टाइम में सेट करते हैं। उसके बाद है parameter number nine, overload current. हमें पैरामीटर नंबर नाइन में मोटर का करंट सेट करना होता है। जो मोटर के नेम प्लेट में लिखी होती है वो करंट हमें ड्राइव के पैरामीटर नंबर नाइन में सेट करना होता है, जो मोटर के नेम प्लेट में लिखी होती है। उसके बाद आता है parameter number seventy nine, operation mode selection. Seventy nine important parameter है। यहाँ पे हमें ड्राइव का मोड सिलेक्शन करना होता है कि हमें ड्राइव को किस मोड में ऑपरेट करनी होती है। तो इसका डिटेल में जाने के लिए हम रेफरेंस पेज पर क्लिक करते हैं। ये आ गया रेफरेंस पेज 79 पैरामीटर है। अगर पैरामीटर नंबर 79 में हम जीरो सेट कर, बाय डिफ़ॉल्ट इसमें जीरो ही सेट रहता है। पैरामीटर नंबर 79 में बाय डिफ़ॉल्ट जीरो सेट रहता है। जीरो मतलब होता है एक्सटर्नल और पीयू स्विच ओवर मोड। इसका मतलब ये है कि जब ड्राइव 79 पैरामीटर, जब पैरामीटर नंबर 79 में जीरो है तो हम ड्राइव के कीपैड में जो P U oblique P U oblique E X T दिया होता है तो हम उसको प्रेस करके ऑटो और मैनुअल दोनों मोड में जा सकते हैं। अगर पैरामीटर 79 में जीरो सेट है तो हम उस पुश बटन को प्रेस करके ऑटो और मैनुअल दोनों मोड में जा सकते हैं। अगर ई एक्स टी का एलईडी ऑन है तो ऑटो मोड में रहेगा, अगर पी यू का एलईडी ऑन है तो मैनुअल मोड में रहेगा। उसके बाद अगर हम पैरामीटर 79 में वन सेट कर देते हैं, जब हम पैरामीटर नंबर 79 में वन सेट कर देंगे तो ड्राइव हमारा मैनुअल मोड में ही हो जाएगा, फिक्स हो जाएगा, उसके हम पुश बटन से चेंज नहीं कर पाएंगे। जो P U oblique E X T होता है बटन, अगर उसको प्रेस भी करेंगे तब भी हमारा ऑटो मोड में नहीं जाएगा। अगर हम पैरामीटर 79 में अगर वन सेट कर देंगे तो हमारा ड्राइव फिक्स हो, फिक्स्ड हो जाएगा कि वो मैनुअल मोड में ही ऑपरेट होगा। उसमें स्टार्ट कमांड जो रन का बटन है उससे होगी और फ्रीक्वेंसी हमारे जो डायल है उसके थ्रू चेंज होगी। उसके बाद अगर पैरामीटर नंबर 79 में टू कर देते हैं हमारा ड्राइव ऑटो मोड में हो जाएगा, हमारा ड्राइव फिक्स्ड हो जाएगा कि ऑटो मोड में ही ऑपरेट होगा। इसमें हम पुश बटन से चेंज नहीं कर पाएंगे कि ऑटो और मोड, ऑटो और मैनुअल मोड सिलेक्शन का जो ऑप्शन रहेगा पुश बटन से वो चेंज नहीं होगा, क्योंकि वो हमने पैरामीटर 79 में टू को सेट कर दिया है। हमारा ड्राइव हमेशा ऑटो मोड में ही ऑन रहेगा।
तो उसमें ऑटो मोड की कंडीशन में ड्राइव हमारा एक्सटर्नल स्टार्ट स्टॉप जो टर्मिनल है उससे स्टार्ट होगा और फ्रीक्वेंसी जो वोल्टेज जो टेन टू और फाइव नंबर का टर्मिनल है उसमें हमें analogue input voltage analogue input से ही ड्राइव की फ्रीक्वेंसी चेंज होगी। उसके बाद सेवेंटी नाइन में अगर हम तीन सेट कर देते हैं, पैरामीटर सेवेंटी नाइन में अगर हम तीन सेट कर देते हैं तो ये पैरामीटर इसमें क्या होगा, इस कंडीशन में क्या होगा, ड्राइव जो स्टार्ट कमांड है एक्सटर्नल होगी, जो टर्मिनल है एस टी एफ और एस टी आर उसके थ्रू ऑन होगी और ड्राइव की फ्रीक्वेंसी डायल जो ड्राइव में डायल होता है ये इस तरह से डायल बना होता है उसके थ्रू ड्राइव की फ्रीक्वेंसी चेंज होगी। स्टार्ट हमारा टर्मिनल से होगा और फ्रीक्वेंसी चेंज होगी जो डायल से होगी। उसके बाद है पैरामीटर अगर सेवेंटी नाइन में हम फोर सेट कर देते हैं, सेवेंटी नाइन में अगर हम फोर सेट कर दें, ड्राइव में पुश बटन होता है स्टार्ट रन का, उसके थ्रू ऑन होगी और ड्राइव की फ्रीक्वेंसी स्टार्ट स्टॉप मतलब ड्राइव की कीपैड से ऑन होगी और ड्राइव की फ्रीक्वेंसी एक्सटर्नल पोर्ट से होगी, जो हम टर्मिनल नंबर टेन और टेन टू और फाइव में एक्सटर्नल पोर्ट कनेक्ट करेंगे उसके थ्रू ड्राइव की फ्रीक्वेंसी चेंज होगी। तो ये इंपॉर्टेंट पैरामीटर सेवेंटी नाइन हमें एप्लीकेशन के अकॉर्डिंग सेवेंटी नाइन में पैरामीटर सेट करने हैं। उसके बाद देखते हैं जॉग ऑपरेशन। अगर हमें ड्राइव को जॉग में ऑन ऑफ करना है तो हमें कैसे और उसके लिए कौन-कौन से पैरामीटर सेट करने होंगे। पेज नंबर आते हैं 82, पेज नंबर 82 में पैरामीटर लिस्ट आएगा। इस पेज को डाउन करते हैं। पैरामीटर नंबर 15 है जॉग फ्रीक्वेंसी। हमें जॉग फ्रीक्वेंसी, यहाँ पे जॉग फ्रीक्वेंसी सेट करनी है कि हमें जॉग में फ्रीक्वेंसी कितने हर्ट्ज़ पे ऑन करना है ड्राइव को, तो हमें पैरामीटर नंबर 15 में हमें जॉग फ्रीक्वेंसी सेट करनी होती है। उसके बाद है पैरामीटर नंबर 16 जॉग एक्सेलरेशन और डी एक्सेलरेशन टाइम, कि हमें ड्राइव को जो जॉग फ्रीक्वेंसी सेट करेंगे वो स्पीड अचीव करने में जो टाइम ले वो हम jog acceleration time parameter number है 16, इसे एक ही पैरामीटर से हमारा एक्सेलरेशन और डी एक्सेलरेशन टाइम दोनों सेट होगा। तो हम पैरामीटर नंबर 16 में जॉग एक्सेलरेशन और डी एक्सेलरेशन टाइम सेट करते हैं। उसके बाद हम जॉग सिलेक्शन देखते हैं कि हमें जॉग सिलेक्शन के लिए ड्राइव के कौन से इनपुट में क्या पैरामीटर सेट करना होता है। यह है पैरामीटर नंबर 178 से लेके 182 तक डिजिटल इनपुट के पैरामीटर है। सबसे पहले हम देखते हैं इसकी वायरिंग। जॉग रिवर्स और फॉरवर्ड के लिए कनेक्शन कैसे करेंगे हम। सबसे पहले हम दो सेलेक्टर स्विच लेंगे, एक रिवर्स स्टार्ट के लिए और एक फॉरवर्ड स्टार्ट के लिए, और एक हमने पुश बटन लिया है जॉग कमांड के लिए। जब सेलेक्टर स्विच रिवर्स ऑन रहेगा तो ड्राइव हमारी रिवर्स मोड में सेलेक्ट हो जाएगी, और जैसे ही हम जॉग वाला पुश बटन को प्रेस करेंगे तो हमारे ड्राइव जॉग रिवर्स में रन होगी। और उसके बाद जैसे ही हम सेलेक्टर स्विच फॉरवर्ड के सेलेक्टर स्विच को ऑन करेंगे और जॉग पुश बटन को प्रेस करेंगे तो हमारा ड्राइव फॉरवर्ड में ऑन होगी, जॉग फॉरवर्ड में ऑन होगी। अब इसके लिए हमें पैरामीटर देखते हैं। हमने इस, इस इनपुट को, जॉग इनपुट को हमने आर एच जो टर्मिनल है उससे कनेक्ट किया है। जो जॉग इनपुट का JOG इनपुट है उसे हमने आर एच टर्मिनल है उसमें कनेक्ट किया है। अब हम देखते हैं कि इसके लिए हमें ड्राइव में कौन सा पैरामीटर सेट करना होगा। तो यह डिजिटल इनपुट के पैरामीटर 178 से 182 तक के हमने जो JOG इनपुट है उसको R H terminal number R H terminal में कनेक्ट किया है। पैरामीटर है 182, पैरामीटर 182 आर एच टर्मिनल है। फंक्शन सिलेक्शन उसमें हमें जाके 5 सेट करना होगा। अभी बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे 2 सेट रहता है, बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे 2 सेट होगा, तो हमें यहाँ पे जाके पैरामीटर में जाके JOG ऑपरेशन सिलेक्शन करना होगा। उसमें पैरामीटर 182 में जाके हमें 5 सेट कर देंगे तो JOG ऑपरेशन सिलेक्शन हो जाएगा। तो इस तरह से अगर हमें ड्राइव को JOG में स्टार्ट स्टॉप करना है, जिस भी हम इनपुट में कनेक्ट करेंगे पुश बटन को, उस पैरामीटर में जाके हमें JOG ऑपरेशन सेलेक्ट करना होगा। इस तरह से हम Mitsubishi D seven hundred drive में पैरामीटर की प्रोग्रामिंग करते हैं। ड्राइव को स्टार्ट स्टॉप करने से पहले हमें ड्राइव में बेसिक पैरामीटर सेट करने होते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स बॉक्स में जाके कमेंट्स करना ना भूलें कि आपको ये वीडियो कैसा लगा।